हेलो एंड welcome, मेरा नाम है Divanshu Alawat and I am back with a new video. ये जो आप सामने देख पा रहे हैं ये है Fort St George जो कि Madras में है और ये जस्ट एक एंट्री है। मैं थोड़ा सा बैक साइड जाके आपको दिखाता हूँ। ये जो है हम फ़िलहाल Chennai में हैं और ये जो है फोर्ट, ये India का सबसे पुराना फोर्ट है। अब पुराना फोर्ट इन द सेंस वैसे जितने हमारे राजा थे वो उनके फोर्ट जो हुआ करते थे उस तरीके से नहीं, ये जो British India ने जो जो ब्रिटिशर्स थे India में, उन्होंने जो पहला फोर्ट बनाया था भारत में वो है ये St George Fort. ये आप देख सकते हैं लिखा हुआ है संग्रहालय, जिसे हम म्यूज़ियम को हिंदी में कहते हैं। ये जो है बेसिकली पूरा जो कैंपस है वो है फोर्ट में और इसके अंदर जो म्यूज़ियम है वो है ये। इसके अंदर जो है पहले ये पूरा British यूज़ करती थी, उसके बाद यहाँ पे क्या है जो गवर्नमेंट के जो डिफरेंट ऑफिसेज हैं वो बन गए हैं। ये देखिए आप, कैनन फ्रॉम सिंध, जो पंजाब से ऊपर का एरिया है, नॉर्थ वेस्ट India, जहाँ पहले सिंध हुआ करता था, जो पाकिस्तान में है अभी, तो वहाँ से ये सब कैनन्स वगैरह लेके आई गई हैं। ये है मेन इसकी एंट्री है। बैक साइड में इसकी पार्किंग है, पार्किंग जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। एंट्री यहाँ पे ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की आपकी जो archaeological survey of India A S I की जो टिकट लगती है, जिसमें से कि बीस रुपये आपको, मैं बाइफरकेट अगर कर दूँ, इस टिकट पे लिखा हुआ है साफ साफ बीस रुपये आपका, ये देखिए ये टिकट है, बीस रुपये जो चार्जेस हैं, फाइव रुपीज़ इनका एसी चार्जेस, मतलब टोटल पर हेड एक बंदे की आपको पच्चीस रुपये पड़ेगी। ये अंदर है, ये है इनकी जो भी वॉल पे जो पेंटिंग्स हैं, पोर्ट्रेट्स हैं। ये जो British टाइम का, ये कम्प्लीटली जो है British टाइम के जो भी उस टाइम की हिस्टोरिकल चीज़ें थी, जो आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट को सही लगी या उसकी इंपॉर्टेंस होगी, जैसे ये सामने आप देख पा रहे हैं डिफरेंट कॉइन्स हैं उस टाइम पे, British India के टाइम पे 1600 से लेकर के, क्योंकि ब्रिटिशर्स जो हैं भारत में आए थे सोलह सोलह सौ सदी में, और ये जो म्यूज़ियम है बनाया गया था 1640 में, करीबन आज से साढ़े तीन सौ साल या उससे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा। और उस टाइम से रिलेटेड जितने, जब तक British का टाइम था 1639, उस समय यानी करीबन 40 साल हो गए समझ लीजिए, उस टाइम पे British के जितने कॉइन्स होते थे या जो भी रिलेटेड चीज़ें थी वो सारी यहाँ पे आपको वो, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ दिखाई देगी मोटा मोटी। ये तीन फ्लोर का म्यूज़ियम है। फर्स्ट फ्लोर पे आप, जैसे मैंने आपको दिखाया, थोड़ी हिस्टोरिकल चीज़ें थी। सेकेंड फ्लोर पे ये देखिए डिफरेंट चीज़ें हैं। हिस्ट्री, जो हिस्ट्री लवर्स होते हैं, मुझे पर्टिकुलरली म्यूज़ियम जाना बहुत पसंद है। काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है, काफ़ी कुछ देखने को मिलता है हमारी सिविलाइजेशन के बारे में, आज हम क्या हैं, पहले हम लोग क्या इस्तेमाल करते थे और कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें हैं। ये एयर कंडीशनड है और यहाँ पे ख़ास बात यह है कि लोग मुझे दिखे नहीं जब हम लोग गए थे, मे बी वो बाई लक भी ऐसा हो सकता है कभी खाली हो या कभी भरा हुआ हो, बट इस दिन पूरी शांति थी यहाँ पे, आप आराम से बैठ के देख सकते हैं। मैं फैमिली के साथ था तो मैं ज़्यादा समय तो नहीं बिता सकता यहाँ पे, बट मुझे अच्छा लगता है ऐसी जगहों पे जाना, एकदम शांति है यहाँ, सुकून से आदमी बैठ के देखे। इन पे डिटेल्स लिखी होती है, ये मेडल्स होंगे उस टाइम के जो मिलिट्री ऑफिसर्स को या सोल्जर्स को दिए जाते होंगे। ये different type of postal stamps.
ये क्या लिखा हुआ है देखते हैं जूम इन करके। अशोकन लायन कैपिटल। अच्छा, बड़ा अच्छा लगा था। ये हमारी ट्रिप हुई थी कोरोना से पहले, बट मैं वीडियो मेरे दिमाग से स्किप हो गया था, एक आध वीडियो रह गया था, तो मैंने सोचा अभी अपलोड कर देता हूँ। ये जो है स्पेशलिटी है यहाँ की Indian flag, the first Indian flag that was design and that was used very nicely by the Indians, वो ये है, वो यहाँ रखा गया। ये इसकी स्पेशलिटी है। ये थर्ड फ्लोर पे है, सबसे टॉप मोस्ट फ्लोर। आप यहाँ आएँ तो इसे ज़रूर देखें। हम लोग गए थे कोरोना से पहले, तो बस ये लास्ट ट्रिप थी हमारी, अराउंड फरवरी में गए थे शायद से। ये सुभाष चंद्र बोस जी, इनके आज़ाद हिंद जो इन्होंने फ़ौज बनाई थी I N A. ये डिफरेंट पेंटिंग्स हैं। छोटा सा वीडियो बनाया था मैंने, शायद तीन चार मिनट का ही। और ये आप देखें बिल्डिंग का आर्किटेक्चर भी देखें कैसा पुराना है, लार्ज बड़े हॉल्स हैं और अच्छा लगता है। एक कुछ चीज़ें देख के उतनी महसूस नहीं कर पाते हम जितना आप पर्सनली वहाँ।